प्रतीक सेन क्या है? ये तो लोएस्ट कैडर पे है, मजिस्ट्रेट है ये, सिंपल जुडिशियल मजिस्ट्रेट है ये, अभी जज तो बने नहीं है ये, तो मजिस्ट्रेट है तो इन पर तो एक्शन हो ही सकता है। वो इन पर क्या, अगर कोई जस्टिस भी ऐसा करता है तो आईपीसी सबों के लिए लायबल होता है। न्यायालय देखिए दूध का दूध पानी का पानी कर देगा वो। तो जब भी वो न्यायालय में आएंगे तो ऐसा नहीं कि मजिस्ट्रेट अगर हैं तो कोई मजिस्ट्रेट उनका बहुत फेवर करेगा, ऐसा नहीं है। ये न्यायालय है, घर नहीं है कि हमारे आ, हमारे वो जाति के हैं, हमारे धर्म के हैं, हमारे भाई हैं, भतीजे हैं तो हम पक्षपात करेंगे। न्यायालय में ऐसा नहीं होता है। न्यायालय भी यही पूछेगा आपसे कि अगर आठ महीने से वो महिला शोषित हो रही थी या आपको वीडियो आप मैंने कॉल्स पे थे या आप लोग का जाना वहाँ मना कर दिया गया था तो आप लोगों ने एक्शन क्यों नहीं लिया? जब पचपन किलो की वो महिला पच्चीस किलो की हो चुकी थी और आप एक छोटे से हॉस्पिटल में उसको एडमिट पाए तो आपने क्या एक्शन लिया? फिर आप कुछ एक्शन नहीं लिए, तो आप लोग उसके मरने का वेट कर रहे थे। तीन सौ दो नहीं ना हुआ, तीन सौ चार ये हो सकता है, बी कर सकते हैं आप, थ्री हंड्रेड फोर में ये मुकदमा दर्ज होगा, तीन सौ दो नहीं होगा वो, क्योंकि डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट इनका मारने में नहीं है। ये मेडिकल केयर में थी वो और मेडिकल केयर में यूनिट में ही उनकी मौत हो जा रही है। चाहे प्रधानमंत्री हो या एक गरीब गांव का मजदूर हो, हमारे यहाँ सम विधान है, सबों के लिए समान विधान है, तो एक ही न्याय सबको लगेगा।
चांदनी चंद्रा केस जो कि आप लगातार सुन रहे होंगे, एक जज के द्वारा दहेज के लिए पत्नी की हत्या का आरोप ऐसा लगाया गया है चांदनी चंद्रा के परिवार के द्वारा। क्या है पूरा मामला, इसके बारे में हमने आपको, आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। आगे अभी हमारे साथ सीनियर अधिवक्ता Sk Mishra सर, इनसे हम लोग बातचीत करते हैं कि क्या जब कोई जज किसी इस घटना को अंजाम दिया जाता है जज के द्वारा, तब क्या क्या उन पर एलिगेशन, क्या क्या सजा उनको हो सकती है। सबसे पहले स्वागत है सर आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, जहां तक अभी तक आप लोग केस लड़ रहे होंगे कि कोई किसी व्यक्ति ने कुछ अपनी पत्नी को दहेज के कारण हत्या कर दिया गया या जो भी, जो भी मामला आता था, लेकिन अब मामला आता है कि कोई जज अपनी पत्नी को पैसे के पैसों के लिए, चंद पैसों के लिए हत्या कर देते हैं, या ऐसा आरोप उनके परिवार वालों के द्वारा, मतलब चांदनी चंद्रा के परिवार वालों के द्वारा लगता है। तो सर क्या इस पे क्या क्या सुनवाई हो सकती, क्या क्या मामला हो सकता
देखिए, ये तो एलिगेशन है वन साइडेड, आपने एक पक्ष की बात सुनी और अगले पक्ष के बारे में जानते नहीं है कि इंटरनल मैटर क्या है। चांदनी के घर वाले जो बोल रहे हैं वो आप सुन रहे हैं। मामला न्यायालय में आए, उसका दोनों पक्ष की बात सुन ली जाए पहले। हमको लगता है कि डायरेक्टली कोई इन्वॉल्वमेंट प्रतीक का, प्रतीक जो मजिस्ट्रेट वहां पर हैं, जो जज बता रहे हैं आप, तो प्रतीक सेन का डायरेक्टली कोई इन्वॉल्वमेंट इसमें अभी तक सामने नहीं आया है। ये कहना है कि वो उसका इंटेस्टाइन आंत तो फट गया था या असॉल्ट था या आठ महीने से कैद कर दिया गया था, उसकी बहन लोग आरोप जो लगा रहे हैं, हो सकता है ऐसा हुआ होगा। लेकिन अब एक यक्ष प्रश्न ये उठता है कि भाई इतने दिन अगर आठ महीने से वो महिला प्रताड़ित हो रही थी तो ये लोग लोक लाज को ध्यान में रखते हुए ये लोग पुलिस केस नहीं किया उस पर।
एक बेटी की जान जा रही है तो आपको तो एफआईआर करना चाहिए था उस पर। अगर वो पैसा मांग रहे थे या कोई गाड़ी मांग रहे थे, पचास लाख का डिमांड बता रहे थे कि पचास लाख डिमांड कर रहे हैं वो, तो इतनी सारी चीज़ें हो रही थी, तो आपने अभी तक कोई लीगल प्रोटेक्शन क्यों नहीं लिया? ये एक अहम सवाल उठता है। और न्यायालय भी यही पूछेगा आपसे कि अगर आठ महीने से वो महिला शोषित हो रही थी या आपको वीडियो आप मैंने कॉल्स पे थे या आप लोग का जाना वहाँ मना कर दिया गया था, तो आप लोगों ने एक्शन क्यों नहीं लिया? आप न्यायालय में क्यों नहीं आए उस समय आए?
सर, उनका एक यह भी आरोप है कि सारा फ़ोन हैक जब से किया गया था तो लूडो पे, लूडो ऐप के अकॉर्डिंग के साथ वो लोग चैटिंग करते थे। तो सर इन लोगों का यह भी एक और बयान इन्होंने दिया था कि ये लोग आ, मतलब दोनों को अलग करने की प्रोसेस चल रहा था, मतलब पेपर वगैरह कुछ तैयार करवा रहे थे, लेकिन उसके बाद ऐसा ऐसा घटना हो गया अचानक से और उसके बाद ये लोग तैयार भी नहीं थे उस टाइम।
जब ये उसका मोबाइल हैक कर लिया गया या एक बेटी को अपनी माँ से बात करने की मनाही कर दी गई है या घर वाले उस लड़की से बात नहीं कर पा रहे थे, तो आपने क्या किया? आप लोग तो कुछ नहीं किए, आप लोग शांत बैठे रहे। चलिए, अंतिम स्टेज में जब पचपन किलो की वो महिला पच्चीस किलो की हो चुकी थी और आप एक छोटे से हॉस्पिटल में उसको एडमिट पाए, तो आपने क्या एक्शन लिया? फिर आप कुछ एक्शन नहीं लिए, तो आप लोग उसके मरने का वेट कर रहे थे क्या?
वो लोग कह रहे हैं कि हम उसको दूसरे अस्पताल लेके गए थे।
आप पारस ले गए थे वहां पर, आप लोगों ने कोई उस समय पुलिस कंप्लेन क्यों नहीं किया कि भाई इसका इंटेस्टाइन फट चुका है या दयनीय हालत हो गई है? आप उस समय ही जब वो जिंदा थी, अगर आप केस किया रहते उसका पुलिस बयान ले लेती उस महिला का। ये तो मौका हाथ से निकाल दिया आप लोग, और मरने के बाद सब लोग एक्टिव हो जा रहे हैं वहां पर। हम नहीं कहते कि प्रतीक सेन इसमें दोषी नहीं है, लेकिन अभी जब तक प्राइमा फेसी आप पूरा जो मामला देख रहे हैं हम लोग उसमें, माने जिसके यहाँ कोई मरता अगर है तो बट नेचुरल है कि एंग्जाइटी होती है, लोग गुस्से में आ जाते हैं, काफ़ी अग्रेसिव हो जाते हैं। अभी देखिए नीलेश मुखिया की हत्या हुई है, पूरा परिवार सड़क पर उतर गया है वो, लेकिन ये बहुत दिन नहीं चलता है। अभी अभी क्या है, अगर वो लोग एफआईआर कर चुके हैं तो अभी इन्वेस्टिगेशन होगा, जांच होगी, प्रतीक सेन जो मजिस्ट्रेट हैं उनको कोर्ट में लाया जाएगा। और एक चीज़ स्पष्ट बता दें आपको हम कि चाहे प्रधानमंत्री हो या एक गरीब गांव का मजदूर हो, हमारे यहाँ सम विधान है, सबों के लिए समान विधान है, तो एक ही न्याय सबको लगेगा। ये अलग बात है कि हम लोग थोड़ा सा फेस वैल्यू बढ़ जाता है और मंत्री और जो वीआईपीज होते हैं उनका एक अलग कानून बनने लगता है वो, क्योंकि अब तो हमारे यहाँ जब भी कोई कानून अगर मंत्रियों के खिलाफ आता है या वीआईपीज के खिलाफ हम बदल लेते हैं, उसको अमेंड कर दिए, अपने अनुसार कानून ला देते हैं, वो दूसरी बात है। लेकिन अभी के डेट में हमारा आईपीसी जो है वो सबों के लिए, चाहे मजदूर हो या मंत्री जी हो या मजिस्ट्रेट हो या सुप्रीम कोर्ट जज हो, सबों के लिए बराबर है और सजा सबके लिए एक ही होगी।
मतलब आम जनता जो आम आदमी होते हैं उनको जैसा सजा मिलेगा वैसा ही जज को भी मिल, मिलेगा।
सुप्रीम कोर्ट के जज पे प्रोसीडिंग नहीं चला। असम वाला जो कांड हुआ था, याद कीजिए, एक लड़की ने, एक नाम तो बताना उचित नहीं होगा, माननीय लॉर्डशिप पे एक केस दायर किया था, हरासमेंट का। देखिए क्या हुआ उनके साथ, जेल जाना पड़ा उनको भी। तो ये प्रतीक सेन क्या है? ये तो लोएस्ट कैडर पे है, मजिस्ट्रेट है ये, सिंपल जुडिशियल मजिस्ट्रेट है ये, अभी जज तो बने नहीं है ये, तो मजिस्ट्रेट है तो इन पर तो एक्शन हो ही सकता है। वो इन पर क्या, अगर कोई जस्टिस भी ऐसा करता है तो आईपीसी सबों के लिए लायबल होता है, चाहे एक कमजोर आदमी हो या बहुत मजबूत आदमी हो या बहुत फाइनेंशियल स्ट्रांग आदमी हो, तब भी वही कानून होगा। तो अगर ये प्रूफ हो जा रहा है तो प्रतीक सेन को जेल होगा, बिल्कुल होगा।
इस इस जो मामला है, चूंकि कहा जा रहा है राइट टू प्राइवेसी का भी मामला एक है उन पे, और एक दहेज का दहेज का भी dowry एक्ट भी उन पे एक कहा जा रहा है, और तीसरा मर्डर मतलब हत्या का भी आरोप लगा है। तो इस तीनों केस को मिला करके उनको क्या सजा मिल सकती
पहली बात तो हत्या नहीं है ये, हत्या नहीं है ये। तीन सौ चार बी, तीन सौ चार ए का केस लॉन्च हो सकता है, इंडक्शन का केस हो सकता है, वो मर्डर थोड़ी किए हैं, वो असॉल्ट का केस हो सकता है कि आपने पत्नी को मारा,
है? इंटेंशनली इंटेंशनली उनको इस तरह से हालत किया गया है।
तो वो 302 नहीं ना हुआ, 304 ए हो सकता है, बी कर सकते हैं आप, 304 में ये मुकदमा दर्ज होगा, 302 नहीं होगा वो, क्योंकि डायरेक्टली इन्वॉल्वमेंट इनका मारने में नहीं है। ये मेडिकल केयर में थी वो, और मेडिकल केयर में यूनिट में ही उनकी मौत हो जा रही है। तो मे बी फिजिकल जो उनका कंडीशन था वो ठीक नहीं था, मौत हो गया। तो प्रतीक के पास एक है कि वो इसको मेडिकल लैचेस प्रूफ करेंगे या उनका फिजिकल स्टेटस को प्रूफ करेंगे कि बीमार रहती थी वो, ये ये बीमारी थी इसलिए मर गई वो, ये वो प्रूफ करेंगे। लेकिन इन लोगों के पास ये है कि भाई ये दहेज प्रताड़ना का केस लॉन्च करेंगे लोग, या मानसिक प्रताड़ना का केस लॉन्च करेंगे वो, असॉल्ट केस लॉन्च करेंगे वो, dowry प्रोटेक्शन का केस लॉन्च करेंगे वो, कई ऑप्शन खुला है इनके पास में। लेकिन इन सब इन सब चीज़ की जांच होगी न्यायालय में, और न्यायालय तथ्य अपना निकालेगा। चूंकि न्यायालय देखिए दूध का दूध पानी का पानी कर देगा वो, तो जब भी वो न्यायालय में आएंगे तो ऐसा नहीं कि मजिस्ट्रेट अगर हैं तो कोई मजिस्ट्रेट उनका बहुत फेवर करेगा, ऐसा नहीं है। ये न्यायालय है, घर नहीं है कि हमारे आ, हमारे वो जाति के हैं, हमारे धर्म के हैं, हमारे भाई हैं, भतीजे हैं तो हम पक्षपात करेंगे। न्यायालय में ऐसा नहीं होता है।
लेकिन सर, परिवार वालों का यह भी आरोप लग रहा है कि वो कॉल कर करके धमकियां दे रहा है, मतलब दिया जा रहा है उनके जज साहब के द्वारा धमकियां दिया जा रहा है कि आ, कोई भी केस आएगा तो सबसे पहले मेरे पास से होकर के गुजरेगा, हम इसको मैनेज कर लेंगे, ऐसा कर लेंगे। मतलब लगातार रिकॉर्डिंग्स वगैरह वो लोग रखे हुए हैं और लगातार रिकॉर्डिंग सब मीडिया वाले को भी दे भी रहे हैं। तो इसका इस पे क्या
बहुत अच्छी बात है। तो अगर रिकॉर्डिंग उनके पास में है तो इसको साक्ष्य के रूप में लाएंगे वो लोग, तो उनका केस स्ट्रांग होगा वो। तो इतनी जब साक्ष्य उनके पास में है तो सब कुछ कोर्ट में प्रोड्यूस करेंगे और हमारे कोर्ट में उसको कंसिडर किया जाएगा उन चीज़ों को, बशर्ते कि कोई मिमिक्री ना किया हो। क्योंकि हम लोग ऑडियो रिकॉर्डिंग्स को वैलिडिटी देते नहीं न्यायालय में, क्योंकि देखते नहीं मिमिक्री वाले एक ही आदमी कई हीरो का आवाज़ निकालता रहता है वो, तो ऐसा नहीं, नंबर वहाँ एग्जिबिट उनका होना चाहिए, उनका नंबर से फ़ोन आया या कोई उनके क्लोज नंबर से फ़ोन आया है।
होना चाहिए जिसमें दिख जाए कि हाँ रियल में वही।
अब तो हम लोग के यहाँ साइबर सेल बन चुका है, यहाँ पर पकड़ने में कितना मिनट लगेगा। तो अगर ये साक्ष्य प्रूफ हो जाता है तो प्रतीक जी सस्पेंड होंगे, डिसमिस होंगे, जेल जाएंगे। आप निश्चिंत रहें उसके लिए, न्यायालय अपना काम करेगा और कहीं कोई दो, दो मत नहीं है कि वो जेल जाने वाले हैं।
चाहे जज हो या आम आदमी।
बिल्कुल बिल्कुल, चूंकि जितनी मार्मिक उसकी मौत हुई है, हत्या नहीं बोलेंगे, जितनी मार्मिक स्थिति में उसकी मौत हुई है।
बिल्कुल असहनीय है वो, किसी माँ और बहन और भाई के लिए असहनीय हो सकता है ये। हम सबों की संवेदना उस महिला के साथ है जो दिवंगत हुई हैं। लेकिन प्रतीक के साथ क्या हुआ, इंटरनल बात हम लोग नहीं जानते हैं अभी। लेकिन एक चीज़ मेरे दिमाग में जो आता रहता है कि इतना जब रिकॉर्डिंग्स था और सब कुछ आप जानते थे तो आप पुलिस के यहाँ क्यों नहीं गए आखिर? आप न्यायालय में क्यों नहीं उसे खिलाफ में आए? क्या उसके मरने का वेट कर रहे थे आप लोग? जब लगा था कि उसकी हालत खराब है, उसको बात नहीं करवा रहे हैं, उसका मोबाइल हैक कर गया, लूडो में बात कर रही है वो, तो क्लियर था। जब वो लूडो से बात कर रही है, व्हाट्सएप बंद कर, हैक कर लिया गया, उसका सब कुछ हैक कर लिया गया है, तो उसमें इनको केस करना चाहिए था एक, या कोई जाके मिलता वहां पर। अगर वो मिलने ना दिए रहते तो फिर हम लोग पुलिस केस किए रहते। ये सब कुछ नहीं किया गया, सिर्फ इसलिए कि वो हाई प्रोफाइल आदमी था। कितना हाई प्रोफाइल था बाबू? एक मजिस्ट्रेट रैंक के अधिकारी कितना हाई प्रोफाइल आदमी रहा होगा वो? ऐसा नहीं कि वो बोल देगा तो जो हाई कोर्ट के जज साहब उसकी बात सुन लेंगे, सुप्रीम कोर्ट जज साहब बात सुन लेंगे सब उसकी, ऐसा नहीं, नहीं होता है। वो सब कहानी बन रही है। दुखी है सब परिवार वाले, हम लोग सब लोग उनके साथ खड़े हैं इस दुख में। लेकिन फिर भी एक मजिस्ट्रेट के साथ भी वही व्यवहार होगा जो एक आम आदमी के साथ होता है।
धन्यवाद सर। देखिए, जिस तरह से आपको हमने बताया चांदनी चंद्रा केस जो कि आप लगातार सुन रहे होंगे, एक जज के द्वारा दहेज के लिए पत्नी की हत्या का आरोप ऐसा लगाया गया है चांदनी चंद्रा के परिवार के द्वारा। उसके बाद लगातार हम आपको वहाँ की अपडेट देते जा रहे हैं। अभी हमारे साथ वरिष्ठ अधिवक्ता Sk mishra सर थे, जिनके साथ, जिनके पास हम लोगों ने आकर के और खास करके अवेयरनेस के लिए यह वीडियो हमने बनाया है, ताकि आने वाले समय में चाहे मजिस्ट्रेट हो या आम आदमी हो, सबके लिए सेम कानून है, बराबर कानून है। और उसके बाद आगे क्या अपडेट आती है उसके साथ हम आपके पास आते रहेंगे। अभी चाहूँगा इजाज़त, बहुत बहुत धन्यवाद।